असलाम अलेकुम कैसे आप साब मैं उमीद करती हूँ आप सब खरियत से होंगे आज हम एद का तीसरा दिन मना रहे हैं यहां साथ आफरिका में और कुछ समझने आ रही कि कहां पर जाना है वीकेंड है वैसे तो आज हमने डिसाइड किया है कि हम हमानस चलते हैं तो कोई हमानस में बहुत सारे पछी तफ़ा जब मैंने वीडियो डाली थी तो मुझे काफी ज़्यादा मैसेजिज आए थे कि हम रहते हैं तो जो तो हम रहते हैं उनको पता है कि हमानस कितना खुबसूरत डा दैखा वो आज देख लेंगे मैं थोड़ा बहुत आपको यहां पर लोगों के घर है और पीछे माउंटेंज है कितनी खुबसूरत लगती है ना ऐसी सीनरी देखना और ऐसी जगों पर रहना ब्लैसिंग है कितना नाइस लग रहे है बच्चों के स्कूल का बसला ना हो मैं तो ऐसी जगा पर आके रहा हूं रहूं यहां पर इतना सकून जहरान से अब यहां से जो मैं आपको दिखा रही हूं आप देख सकते हैं उपर रोड जा रही है हमें यहां रोड से गुजरना है और अब हम यह बिलकुल वही पॉइंट पर पहुंच गया और नीचे से सी भी इतना खुबसूरत नजर आ रहा है यहां से बहुत खुबसूरत यहां से बनी हुई है कि यह ड्राइव का बहुत ही मज़ा आता है यहां पर हर तरफ आपको इतना नाइस सीनरी देखने को मिलती है तो हम सारे रास्ते हम बच्चे हम सब इंजोई करते हुए अब आप देख सकते हैं यहां मैनस टाउन पहुंच गए हैं मैनस टाउन बहुत ही खुबसूरत टाउन है और बहुत पीसफुल है छोटा सा टाउन है जहां तक मेरा ख्याल है बहुत बड़ा टाउन नहीं है को अगर हम को केप टाउन के साथ कुमपेर करें लेकिन बहुत ही अच्छा आप देख सकते हैं अब हम यह वाटर फरंट एंटर हुए और यहां पे आप देखेंगे के लोग किस तरह इंजॉय कर रहे हैं यहां पर गाड़ियां पार्क करके यह होटेल्स हैं यहां पर अपार्टमेंट्स हैं यह सबी इस रोड़ पे और बहुत ही अच्छी जगाए यह देखें लोग रेलक्स करें व्यूजय करें जो बहुत ही मज़ा यहां पर आके तो मैंने का कि मैं आपको खाने से पहले थोड़ी सी वीडियो उतारती हूं यहां पर हम खाने के लिए यहां पर बैठे हैं यहां पर एटाइम स्पेंड करेंगी क्योंकि यहां पर इतना अच्छा मैं आपको एक अरांड दिखाती हूं कितने नाइस यहां पर प्ले एरिया बनाया आज तो वैदर भी बहुत ही अच्छा है शुकर है बारिश भी है पिछले दिनों इतनी बारिश यह थी इतनी हवा थी के बहुत मुश्किल हो गया था लेकिन अब भी मैं आपको दिखाती हूं आज इतना अच्छा वैदर है और व और उसमें आइसी ड्रिंक मगाली है और ज्यादा भी ठंडी लगेगी आगए बच्चों ने अपने लिए बगर्स ओर्डर किये थे चिप्स ओर्डर किया था बहुत ही टेस्टी बगर्स लग रहे थे और बच्चे तो अपना खाना एंजॉई करने लगे और हम अपने खान होगा यह और यह थोड़ा रिच है हो गया यह लेमन स פसल लैमन बटर सॉ्दिकिन बहुत लग रहे है है यह चीकानहा है आज फीर को खाना तॉस्टीग जो कि में बिच लग रहे है यह ब्लाक स्टेक लगर रहे है थेज्क बिच्छना गितना ब्लार है के मेरा वो कामरा था अब हम लंच कर रहा है बहुत मज़ा था बहुत मज़ा आया अब हम नीचे जाते हैं और नीचे रेश्टरेंट है वहां से विए देखते हैं कैसे लगता है तो चले नीचे चलते हैं अभी यह रास्ता है नीचे जाने के लिए यह रास्ता जाता है नीचे तो हम यहां से चलते हैं आजाओ और हम अभी चलते हैं चल्दी चल्दी से चलते हैं नीचे के उपर आने में पर काफी टाइम लग जाएगा नीचे भी नहीं है देखो नाइस है कित्या जिए जगा पहिनोने जए बनावा चोटा सा रस्त्रम हुर हम चलते हैं यहां से गज़त यहां खड़े होटे हुआ रहां रहां यहां पाथ यह खड़े होत साइज म में शहीए हैbars कोई टाइटानिक सीन बनाएंगे चले अभी हम आगे हैं नीचे और आगे चलते हैं थोड़ा सा यहां पर पैटिंगे क्योंकि लंच तो हमने कर लिया हुआ है अभी कि तो अच्छा है यहां पर समर में सही मज़ा आता है वैसे अभी भी इतना विंटर तो नहीं है लेकिन हवा काफी ठंडी है चले मैं आपको दिखाती हैं यह दिखें नीचे आगे हम पर और आगे जलते हैं यहां पर आके बैट के अराम से शकून के पानी काफी ज़्यादा कुपर को आरे अरह आरम मत्या कारहे हो अरहां और अच्छा लगा है आरहम है किसे अ पक nac embora है अंच्छ लगरान और लगम्स आख आ करहें हैं अरहम और बूंग्स के में कारहें यह आतर को आहने से की उना आप है अरह आ dipping के क्व Stre कूछनें сам स्क्ष behavior का कि अपर जाना थोड़ा हार्ड है और वह भी खाना काने के बाद कि अपर जाएंगे अर्फ मैं तो भी सही थक गई हूँ अभी तो स्टार्ट ही किया है अभी थक के उपर आगे है चलना कितने अन्फिट है थोड़ सी सिर्यां उपर चड़ना मुश्किल हो गया था अभी मैंने का मैं यह दिखाती हूं नाइस यहां पर रहने के लिए कितने अच्छे होटेल्स हैं कि अपार्टमेंट्स अभी नेक्स ताइम आएंगे तो अच्छी तरह बुकिंग करके आएंगे मैं आपको सही बात बता हूं अभी मैंना रिग्रेट कर रही हूं क्योंके जफीर ने कहा था कि हम चलते हैं नाइट स्पेंट करेंगे और मैंने का नेई क्योंके हमने कोई त्यारी नहीं की हुई अपनी तो हमने जाते हैं लेकिन अभी मैं रिग्रेट कर रही हूं कि हम लोग ले आते सब अपने कपड़े ले आते बता चल गया है नेक्स टाइम के लिए जो भी नेक्स टाइम आना होगा तो हमें बता चल गया है कि यहां पर हमें असानी से अब मिल जाएगा अपार्टमेंट हो यहां कुछ भी तो हम यहां पर आके ताइम स्पेंट करेंगे, एक इसी जगों का मज़ा होता है, मौनिंग दोगे बहुत मज़ा आता है, कभी भी मांटन्स पे या बीच की जगा पे कहीं पर कीजाएं आप, तो कभी-कभी क्या होता है, बालों की इतनी बुरी हालत होगी है, मैं भी बाल खुले चोड़ कर आ करते हैं कि आपको ब्रेक की ज़रूरत है तो थोड़ा टाइम निकाल के आजाना चाहिए थोड़ा सबने आपको टाइम देना चाहिए रिलाक्स करना चाहिए अपनी रूटीन और अपने कामों से निकल के ज़रूर थोड़ा बहुत हॉलिडे के लिए भी टाइम निकालना चा यह देखें कि इतनी खुब्सूरत लग रहा है यहां पर सोच्रियों यहां पर थोड़ा से नीचे जाएं और यहां पर बैठें अभी मुझे असे लगता है कि पता नहीं हमने शायद जैकेट पैन लिये यह मुझे जाद है जब हम आए थे उस ताइम पर बहुत ज्यादा सद सब और हमने सोचा था कि हम यहां पर लास्ट वीक हमने देखा था कि हम यहां पर आके रहेंगे लेकिन फिर से कैंसल कर दिया अभी मुझे बहुत बुरा फील हो रहा है कि हम यहां पर आके रहना चाहिए था देखें इधर व्यू बीतना अच्छा है और यह साइट में यह और अगर मैं बैक साइट पर आपको दिखाऊं तो पीछे देखें कितनी अच्छी रहने के लिए सब जगे मुझे नहीं पता था कि पहले हम आये थे के पगैलस के लिए जब भी हम आये थे तो वो टाइम पे हम लोग हमानस के लिए सिर्फ हमानस थोड़ी देर के लिए विटर आरहा है तो इशी जगा पर आपको मजा आते है समर में आने का इसे जगाप यहां बैठने की पूर टि डिफ्रैंट जगों पर उनने ने बैंची रखने में तब यहां पर दो बॉलाया थो ने पूर बेच रेलाक्स कर सकते हैं जो गाठ भी बड़ा अच्छा यह बहुत अच्छी जगह है लेकिन मुझे लिगता है यह पॉइंट है जहां पर आप आप हराम से बैख सकते हैं तेखें कितना नाइस लग रहा है यहां पर यह वाले पेंच से बहुत अच्छा थी बज़ाता है बहुत खुबसूरा टाउन है यह यह आप देख रहे हैं कितने अच्छे हैं यहां पर होटेल बढ़े में यह होटेल बहुत खुबसीन है मुटसा नाइस समंदर पर इसका व्यू भी बहुत अच्छा है अच्छा नाइस वीव बहुत अच्छा है Crash अच्छा नहीं बहुत जाने का ताम आ गया था तो बच्चों को आइस देश पेंड किया हमने यहां पर अगर नाइट पेंड कर रहे होते तो और मज़ा आता लेकिन कोई नहीं नेक्स टाम आएंगे बहुत दूर नहीं है केप टाउन से तो पास ही है और देट गंटे की ड्राइब है तो बल्के मुझे तो लगता है देट गंटे से भी कमी लगा तो नेक्स टाम जरूर आंगे आप मेरी वीडियोव जरूर देखें मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें शेयर करें और ताकि मेरा चैनल ग्रों हो तो इंशाला नेक्स वीडियो में आपके साथ मेलूँगी किसी और ज़गा पर आपको लेकर चलूँगी तब तक आप अपना बहुत ख्याल रखें, इंशाला फिर से मिलेंगे, अलाफिस